अगर कॉन्ट्रैक्ट आप तोड़ते हो तो आपके पास कोई LEGAL NOTICE अगर भेजता है तो LEGAL NOTICE की सुनवाई होगी कोर्ट में, ना कि आपके घर सीधा पुलिस पहुंच जाएगी। सबसे पहले आप इस बात को समझिए दोस्तों। हालांकि देखा जाए तो DATA ENTRY के नाम पर जो fraud होता है, DATA ENTRY के नाम पर या PART TIME JOB पर या फिर WORK FROM HOME, कई तरह के अलग-अलग तरह के इनको नाम दे दिए गए हैं। Fraud करने के अलग-अलग तरीके हैं। दोस्तों fraud क्या है? Fraud का मतलब यह कि आपको बोला गया कुछ और कर दिया कुछ और। मतलब कि कई सारे स्टूडेंट्स ऐसे हैं, कई सारे लोग ऐसे हैं जो हमें कंप्लेंट करते हैं, हमें बोलते हैं कि सर इस कंपनी ने गलत तरीके से सारी इंफॉर्मेशन हमारी ले ली, हमारी फोटो ले ली, सिग्नेचर ले लिया, बहुत कुछ डॉक्यूमेंट ले लिए और अब पहले काम दिया, काम में कमियां निकाल दी, अब LEGAL NOTICE भेज दिया। उस LEGAL NOTICE का मतलब क्या है, आपको घबराने की जरूरत है कि नहीं, लीगल एक्शन आपके ऊपर होगा कि नहीं, ऐसे कई सारी चीजों के लिए क्या-क्या आपके प्रावधान हैं, कैसे आप सेफ होंगे, उनके बारे में बताऊंगा अपनी इस वीडियो में। दोस्तों बने रहिए हमारे इस वीडियो के साथ। नमस्कार दोस्तों, स्वागत करता हूं आप सभी का अपने इस यूट्यूब चैनल पर जिसका नाम है university india। मेरा नाम है वीरेंद्र वर्मा। जैसा आप सभी जानते हैं, हम हमेशा कोशिश करते हैं किसी भी तरह के fraud से आपको बचाने की और आपको बताते हैं क्या-क्या चल रहा है हमारी इस एजुकेशन की दुनिया में। दोस्तों मैं आपको बताऊं तो कई तरह के अलग-अलग तरह के fraud हैं। हमारे पास कई सारे व्हाट्सएप आते हैं, कई लोग अपनी डिटेल्स शेयर करते हैं। हम उन डिटेल्स को तो अपनी वीडियोज में कभी शेयर नहीं करते हैं और ना ही कभी करेंगे क्योंकि वो पर्सनल चीजें हैं। बट आपके साथ में जो fraud होते हैं, सबसे पहले आपको क्या जानने की जरूरत है, हमारे देश का जो एक एक्ट है जो बोलते हैं इंडियन कॉन्ट्रैक्ट एक्ट 1872 का, उसके अनुसार जो कॉन्ट्रैक्ट आप दोनों के बीच में हुआ, अगर कॉन्ट्रैक्ट आप तोड़ते हो तो आपके पास कोई LEGAL NOTICE अगर भेजता है तो LEGAL NOTICE की सुनवाई होगी कोर्ट में, ना कि आपके घर सीधा पुलिस पहुंच जाएगी। सबसे पहले आप इस बात को समझिए। हमारे पास बहुत सारे लोग हमें भेजते हैं व्हाट्सएप पर अपनी चीजों को कि सर मेरे पास तो पुलिस आने वाली है, वो धमका रहा है मुझे कि मेरे घर पुलिस पहुंच जाएगी, मैं अरेस्ट हो जाऊंगा। डर जाते हैं और बिना बात में और एक्स्ट्रा पैसा देना शुरू कर देते हैं। दोस्तों अगर आप नए हैं, पहली बार आए हैं हमारे चैनल पर, पहली बार देख रहे हैं हमारे इस वीडियो को, तो मैं आपको बता दूं, हम इसी तरह की जो ठगी से अवेयरनेस की वीडियोस हैं या फिर किस तरह के फ्रॉड्स होते हैं उससे अवेयरनेस की वीडियोस और एजुकेशन रिलेटेड वीडियोस लेकर आते हैं आपके लिए और आपको अवेयर करते हैं, जानकार बनाते हैं क्या कुछ चल रहा है हमारे देश के एजुकेशन सिस्टम में। ऐसी गलती बिल्कुल ना करें। जिन लोगों ने हम लोगों को अपनी कंप्लेंट्स भेजी थी, हालांकि उन लोगों ने कोई पैसा नहीं दिया और वो बिल्कुल सेफ हैं क्योंकि सिर्फ धमकी थी और कुछ नहीं था। और आप अगर डर गए हैं इस चीजों में, फंस गए हैं किसी भी तरह से ऐसे रैकेट्स में, ऐसे प्रॉब्लम्स में, तो आप हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं या फिर हमें व्हाट्सएप करें, हम कोशिश करेंगे आपकी मदद करने की। अब दोस्तों होता क्या है, ये स्कैम्स होते किस तरह से हैं?
बहुत सारे रेज्यूम्स होंगे, रेज्यूम्स की एंट्री आपको करनी होती है। वो बोलते हैं इतने रेज्यूम्स की एंट्री आपको इतने टाइम तक करना है, और जब वो सारी एंट्रीज आप करके दे भी देते हो तो उसके बावजूद भी उसमें कमियां निकाल दी जाती हैं कि आपने हमारा बहुत लॉस कराया है। या वो बोलते हैं कि इतने सारे पेपर से टाइप करके भेजने हैं, आप कितना भी अर्जेंटली वो काम जल्दी से जल्दी करके टाइमली सबमिट कर दो, बट उसके बावजूद आपकी उसमें कमियां निकाली जरूर जाएगी और आपको ही कसूरवार ठहराया जाएगा। क्योंकि जब आपको डराएंगे, धमकाएंगे, LEGAL NOTICE की धमकी देंगे, थाने पुलिस की धमकी देंगे, तो आपसे वो पैसा मांगते हैं। जब आप डर जाते हो तो आपको ऐसे लोगों को, ऐसे ठगों को कोई पैसा देने की जरूरत नहीं है। और अगर आपके साथ ऐसा कुछ हुआ है या आपकी हमारी मदद चाहते हैं, दोस्तों मैं फिर से रिपीट करता हूं कि आपके अगेंस्ट कोई भी पुलिस कार्रवाई ऐसे ही नहीं होगी। कोई नोटिस आपके पास आया है तो घबराइए मत, ये सब स्कैम है, सब गलत हो रहा है। और किसी भी अच्छी कंपनी जो एक रेप्यूटेड कंपनी हो, ऐसी कंपनी से ही अपने डील साइन करें, ऐसी कंपनी से ही आप ज्वाइन करें। उस कंपनी का पहले बैकग्राउंड देखें, चीजें देखें। आप ऐसे ही कहीं पर भी अपनी पर्सनल डिटेल्स भेज देते हो जो कि बहुत हानिकारक है, वो आपके अगेंस्ट बहुत बड़ा रूप ले सकता है और आपको बहुत सारी प्रॉब्लम्स हो सकती है। हम हमेशा कोशिश करते हैं सब तरह की हेल्प करने की सभी स्टूडेंट्स की, कि वो किसी तरह के fraud में कहीं ना फंस जाएं। और आपके साथ अगर ऐसा कुछ हुआ है तो डरने की जरूरत नहीं है, घबराने की जरूरत बिल्कुल नहीं है। और कोई भी ऐसी प्रॉब्लम है तो उन लोगों की आप साइबर सेल में कंप्लेंट करें या फिर हमें वो डिटेल्स भी भेजें, हो सकता है कि हम आपकी उसमें जरूर कोई मदद कर पाएं। दोस्तों मैं उम्मीद करता हूं आज का हमारा वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा हो आज का वीडियो, हमारा चैनल सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें, साथ में लगा बेल आइकन जरूर दबा दें ताकि इसी तरह की अवेयरनेस की वीडियोस आप तक पहुंच सके सबसे पहले। बहुत बहुत शुक्रिया दोस्त, धन्यवाद हमारी वीडियो के साथ बने रहने के लिए।